केजीएफ और कांतारा जैसी मूवीज देने के बाद कन्नड़ा इंडस्ट्री आ चुकी है Martin मूवी के साथ। हाल ही में इस मूवी का टीजर रिलीज हुआ है, जिसको लेके काफी ज्यादा मिक्स रिएक्शन आ रहे हैं। कुछ लोगों को ये टीजर अच्छा लग रहा है और कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आ रहा। लेकिन थोड़ा सब्र करो भाइयों, अभी तो बस टीजर आया है, अभी तो पूरी मूवी का ट्रेलर आना बाकी है, जिसके बाद हमें बहुत सारी चीजें रिवील करी जाएंगी। और तुम बस मूवी का टीजर देख के किसी को जज नहीं कर सकते यार। और हमने भी इस मूवी का टीजर देखा और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपने मिस कर दी होगी और आ गए हैं हम वो आपको बताने के लिए। और इस टीजर में कुछ अच्छी चीजें थी और साथ ही में कुछ बुरी चीजें थी जिनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो स्किप करने का तो सोचना ही मत। तो इस टीजर ब्रेकडाउन को शुरू करते हैं और टीजर से हमें ये पता चलता है कि मूवी का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन Martin नाम का कैरेक्टर होने वाला है, जो कि इंडियन सोल्जर है और वो अभी पाकिस्तान की जेल के अंदर बंद है। इसको लेकर दो पॉसिबिलिटीज सामने आती है। पहली पॉसिबिलिटी ये है कि ये किसी मिशन के दौरान पकड़ा गया होगा और उसके बाद इसको पाकिस्तान की जेल में बंद कर दिया गया। और दूसरी वाली पॉसिबिलिटी काफी ज्यादा सेंस बनाती है। दूसरी पॉसिबिलिटी के अकॉर्डिंग Martin नाम का ये कैरेक्टर यहाँ पर अपनी मर्जी से आया है ताकि वो अपने किसी मिशन के लिए इंफॉर्मेशन जमा करना चाहता है वो इस पाकिस्तानी जेल में से। और हम पाकिस्तान के सोल्जर्स को बात करता हुआ सुन भी पाते हैं।
और उससे भी ज्यादा डेंजरस ये है कि he is an Indian.
Yes, he is Indian soldier. और आगे के सीन्स में हम ये देख पाते हैं कि जैसे ही Martin यहाँ पर आता है तब पाकिस्तानी जेल के सारे कैदी या कहीं प्रिजनर्स एक साथ इसको मारने के लिए यहाँ पर आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पर बड़ा बड़ा बैरियर लगा है जिसकी वजह से वो लोग यहाँ पर कुछ नहीं कर पाते। लेकिन आगे के सीन्स में जैसे नहाने की जगह हो गई तो वहाँ पर इन लोगों की फाइट होती है, क्योंकि वहाँ पर इन्हें कोई रोकने वाला तो है नहीं भाई। और ये फाइट सीन यहाँ पर खत्म नहीं होता। आगे दो बॉडी बिल्डर मिलकर Martin को मारने के लिए आते हैं और Martin अकेला इनका सामना करता है और इनके पंच को रोक लेता है। ये सीन काफी ज्यादा वाइल्ड था और इस सीन को लेकर मूवी टीजर को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। और ये पाकिस्तान के जेल वाला सीन इस्लामाबाद का है, जिसे तुम यहाँ पर नोटिस कर सकते हो लिखा हुआ। और इस टीजर में सिर्फ पाकिस्तान का सीन नहीं है बल्कि फ्रांस और हांगकांग और इंडिया का भी सीन है। और मूवी में एक नहीं बल्कि दो दो विलन्स होने वाले हैं। एक विलन को हम जब देखते हैं जब उसका एक्सीडेंट हो जाता है और Martin उसके पास में आता है, और दूसरे विलन का अभी तक फेस दिखाया नहीं गया है जो कि एक सीक्रेट है और शायद से ही हमें ट्रेलर में रिवील कर देंगे। और इस टीजर में हमें केजीएफ का भी रेफरेंस मिल जाएगा। जैसे टीजर का ये स्टैंड अलोन वाला सीन केजीएफ के एक सीन से इंस्पायर्ड है। और बस इतना ही नहीं, जो हमने इस टीजर की स्टार्टिंग में एक शिप वाला सीन देखा था वो भी केजीएफ 2 के एंडिंग वाले सीन से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड लग रहा है। और यहाँ तक कि केजीएफ की मूवी में जो हमने ये मैडम देखी थी जो कि कहानी सुन रही थी, उनको भी हम इस टीजर में एज ए डॉक्टर देख पाते हैं जो कि Martin के साथ बैठी हुई है। तो हो सकता है कि Martin को कोई ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से उसका फेशियल एक्सप्रेशन कुछ ऐसा रहता है हमेशा। और इस पूरी टीजर में हमें Martin को वन मैन आर्मी दिखाया गया है, उसकी कोई भी टीम हमें दिखाई नहीं जाती। वो जिससे भी फाइट कर रहा है, जहां भी फाइट कर रहा है, अकेले ही कर रहा है। और इस मूवी के डायरेक्टर होने वाले हैं ap Arjun, जिन्होंने कब्जा जैसी मूवी बनाई है। अब बात करते हैं इस मूवी के पॉजिटिव पॉइंट्स की। तो हमें एक ही चीज सबसे ज्यादा अच्छी लगी यार, वो है इस मूवी का कैमरा मूवमेंट। इस टीजर में जब भी हमें कोई बाइक चेजिंग या फिर कार चेजिंग वाला सीन दिखाया जाता है, उससे पहले जो कैमरा की मूवमेंट होती है वो काफी देखने में फैसिनेटिंग लगती है। और यहाँ तक कि इस पूरे टीजर में जो बीजीएम और गन शॉट का जो मिक्सअप करके दिखाया गया है वो कमाल का था। यहाँ तक कि केजीएफ चैप्टर टू में केजीएफ का कार चेजिंग वाला सीन भी कुछ इस तरीके का ही हमें दिखाया जाता है। और कन्नड़ा इंडस्ट्री अपने बीजीएम को परफेक्टली यूज करने के लिए ही तो जानी जाती है, तो Martin मूवी का टीजर भी बीजीएम उसका कमाल का है। और जो इन्होंने गन शॉट के साथ इसे एडिट किया है ना भाई, वो नेक्स्ट लेवल लगता है बिल्कुल। और इस टीजर का दूसरा प्लस पॉइंट है वो है एक्शन सीन। पहले Martin बाइक से एक बंदे को मारता है, उसके बाद बाइक पर आ रहे एक बंदे को खड़े खड़े ही मार देता है। और जो इसका प्लस पॉइंट है वो इसका नेगेटिव पॉइंट भी है, क्योंकि काफी जगह पर एक्शन सीन्स कुछ क्रिंज फील होते हैं। तो अगर आप टीजर को देख के इस मूवी का स्टोरी जज करोगे तो वो भी काफी एक वीक प्लॉट साबित होता है। लेकिन स्टोरी का तो हमें मूवी आने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन एक और तीसरी चीज है जो काफी ज्यादा खराब लगी इस मूवी के अंदर, जिसके बाद कुछ लोग इस टीजर को नेगेटिव रिव्यूज दे रहे हैं, और वो है इसके डायलॉग्स। डायलॉग्स कुछ क्रिंज फील होते हैं और कुछ जगह पर ये डायलॉग सेंस नहीं बनाते। लेकिन हो सकता है कि ये आगे के प्रोसेस में इन्हें चेंज कर दिया जाए और इन्हें और भी ज्यादा बेहतर बना दिया जाए। और इसका एक और नेगेटिव पॉइंट है, वो है इसका वीएफएक्स। वीएफएक्स काफी जगह इनकंसिस्टेंट फील होता है, जैसे कि ये कार वाला सीन। बस यार हमने तो बता दिया कि हमें क्या क्या चीज अच्छी लगी और क्या क्या चीज अच्छी नहीं लगी Martin के इस टीजर से। अब बारी आपकी है, आपको कैसा लगा Martin का टीजर आप हमें कमेंट में जरूर बताना। और टीजर का ब्रेकडाउन अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करे बिना कोई नहीं जाएगा। और चैनल पे अगर नहीं आए तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगे भी ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी।